और भाई क्या हाल है? तो Redmi K20 Pro के लिए भाई काफ़ी सारे अपडेट्स आ चुके हैं, स्पेशली LineageOS 20 आ चुका है, जिसको मैंने यहाँ पर इंस्टॉल कर लिया। एंड देखते हैं इसमें आपको क्या कुछ नया देखने को मिलेगा एंड इसकी ऑप्टिमाइजेशन कैसी है, क्योंकि प्रीवियस अपडेट था ना वो तो भाई काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज था। बट अगर आप चैनल पे नए तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आपको क्या कुछ मिलता है। सबसे पहले एंड्रॉइड वर्जन 13 है, LineageOS वर्जन 20 है, अनऑफिशियल अपडेट मिलेगा और अप्रैल 2023 से लेटेस्ट एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट है। एंगल्स कर्नल आपको मिलेगा, उसके बाद बिल्ड डेट चेक कर सकते हो, ये कुछ आपको मिल जाती है। रोम के अंदर जो स्टॉक कैमरा मिलेगा वो आपको LineageOS का देखने को मिलेगा। ऑफकोर्स LineageOS रोम है तो यहाँ पे LineageOS का ही कैमरा है। एंड I think ना इसके अंदर जी एप्स आपको सेपरेटली इंस्टॉल करने पड़ेंगे, तो आप ट्राई कर लेना। मैंने निक जी एप्स बेसिक वाले इंस्टॉल कर रखे हैं, तो वो आप ट्राई करना। एंड अगर आप LMC 8.4 को ट्राई करते हो, जिसका लेटेस्ट वीडियो भी मैंने अपलोड नहीं किया, तो यहाँ पे ऑलमोस्ट सारे लेंसेज वर्किंग है, including slow motion videos at one by eight X and normal videos आप फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक रिकॉर्ड कर सकते हो। सो ये कैमरा काफी अच्छे से यहाँ पे वर्क करेगा, कोई इश्यूज आपको नहीं आएंगे। रोम के ऑप्टिमाइजेशन के ऊपर आए तो यहाँ पे क्विक सेटिंग पैनल को पुल डाउन करने में कोई लैग नहीं मिलेगा। ये सुपर स्मूथ रोम आपको मिलती है और एक्सपीरियंस भाई काफी अच्छा है। अराउंड दो दिन से मैं इसको यूज कर रहा हूँ एंड कोई हाई या रिफ्रेश रेट का सपोर्ट आपको नहीं मिलता। ओपनिंग क्लोजिंग एनिमेशन की जो स्पीड है वो आप देख सकते हो भाई काफी अच्छी आपको मिलेगी। उसके साथ जो एनिमेशन है वो सुपर स्मूथ है, यहाँ पे आपको कोई मेजर इश्यूज फेस करने नहीं पड़ेंगे। एंड कुछ ऐसी ऑप्टिमाइजेशन के साथ आपको ओवरऑल रोम देखने को मिल जाती है और एक्सपीरियंस भाई काफी अच्छा है, काफी स्टेबल सा मिला मेरे को। एंड उसके साथ लेफ्ट साइड में कोई गूगल कार्ड्स नहीं मिलता, बट अगर आप हैप्टिक्स वगैरह यहाँ पे देखोगे ना वो आपको मिल जाएंगे रिसेंट्स में। एंड इसका जो स्टॉक लॉन्चर है वो आपको ट्री बिचट I think name से देखने को मिलता है। तो यहाँ पे कुछ ये सारे ऑप्शंस है जिसमें हिडन एंड प्रोटेक्टेड एप्स वगैरह भी आप ट्राई कर सकते हो। और वॉलपेपर एंड स्टाइल मैं आपको यहीं से चेक करवा देता हूँ। तो इसमें जो है क्यूपीआर टू से रीबेस्ड वर्जन आपको मिलेगा और यहाँ पे आपको जो है बेसिक कलर्स में वो कलर पैलेट्स भी मिल जाएंगे डबल वाले। यहाँ पे थीम्ड आइकॉन ऐप ग्रिड्स आप चेंज कर सकते हो, अप टू सिक्स क्रॉस सिक्स तक icon font and shape try कर सकते हो। वैसे जो फॉन्ट्स हैं वो ज्यादा नहीं मिलते, आपको पता है ये LineageOS है तो यहाँ पे लिमिटेड कस्टमाइजेशन आपको मिलेगी। और ऐप्स में अगर आओगे तो यहाँ पे कोई गेम स्पेस नहीं मिलता। Then battery के अंदर बैटरी यूसेज का ग्राफ आपको मिल जाएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको हैप्टिक्स कस्टमाइज करने को मिल जाएंगे। वैसे कोई मी साउंड एनहेंसर यहाँ पे इंक्लूड नहीं किया गया रोम के अंदर। एंड डिस्प्ले में अगर आप देखोगे तो लाइव डिस्प्ले में कलर कैलिब्रेशन, ये कलर्स के ऑप्शंस हैं और tap to wake, tap to sleep, prevent accidental wake up वाले ऑप्शंस हैं। वॉलपेपर एंड स्टाइल हमने चेकआउट कर लिया। सिक्योरिटी में फिंगरप्रिंट मिलेगा, फेस अनलॉक नहीं मिलता एंड जो स्पीड है ना वो आपको अच्छी मिलेगी। और screen off FOD I guess यहाँ पे वर्क नहीं करेगा, बट स्क्रीन ऑन के साथ जो स्पीड है, जो एनिमेशंस हैं वो स्मूथ आपको मिलेंगे एंड एनिमेशंस भी काफी अच्छे हैं। और मैं आपको स्क्रीन ऑफ एफओडी चेक करवा देता हूँ, ये वर्क नहीं करेगा तो इसके लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ सकता है, मोस्ट प्रोबेबली कर्नल चेंज करने की वजह से भी यहाँ पे हो सकता है। और बटन्स के अंदर आओगे तो यहाँ पे आपको पावर मेन्यू में एडवांस रीस्टार्ट मिल जाएगा एंड सिस्टम प्रोफाइल्स प्रेजेंट है, बाकी पिक्सल एक्सपीरियंस प्लस एडिशन वाले सारे फीचर्स हैं। और सेंटर में क्लॉक आप नहीं लगा सकते।
जेस्टर्स की बात करें तो यहाँ पे जेस्टर्स आपको मिल जाते हैं, जो कि आपको मैं दिखा देता हूँ। टू बटन रिमूव हो चुका है, यहाँ पे ये सारे ऑप्शंस हैं और जो नेटवर्क ट्रैफिक इंडिकेटर है वो सेंटर में आपका शो करेगा, जो कि आप ऊपर चेकआउट कर सकते हो। इस रोम में आपका जो डिवाइस है ना वो आपको सर्टिफाइड मिल जाएगा। वाइड वन एल वन का सपोर्ट है, गूगल फोटोज में स्पूफिंग आपको मिलेगी। ये रोम में 33 वॉट से फास्ट चार्जिंग कर सकते हो, कोई इश्यूज आपको नहीं आने वाले। रोम का जो नॉर्मली बैटरी कंजप्शन है भाई काफी इनक्रेडिबल है, लाइक सिक्स परसेंट पर आवर के आसपास एक्टिव ड्रेन नॉर्मल यूसेज में मिला। एंड जो आइडल ड्रेन है वो आप चेकआउट कर सकते हो, जीरो परसेंट पर आवर के आसपास है। अराउंड दो दिन से यूज कर रहा हूँ। ये मिक्स्ड कंजप्शन है जिसमें भाई काफी हैवी टास्क किया गया, तो हार्डली इलेवन परसेंट पर आवर के आसपास मिला है। बाकी आइडल ड्रेन काफी अच्छा है। उसके साथ सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ की बात करें तो यहाँ पे सीपीयू आपका बिल्कुल भी थ्रॉटल नहीं करता। गीकबेंच सिक्स के स्कोर्स अभी मैंने रन नहीं किए, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। एंड ये आपको यहाँ पर जो है बेंचमार्क्स देखने को मिलेंगे, एंड टू बेंचमार्क के स्कोर्स और वाइल्ड लाइफ टेस्ट के स्कोर्स भी आपको मैं यहाँ पे डिस्प्ले पे दिखा देता हूँ। थिंक यहाँ पे जो प्रीवियस अपडेट था वो तो काफी बेटर था ऑप्टिमाइजेशन के पर्सपेक्टिव से। अगर आप बीजीएमआई की ऑप्टिमाइजेशन देखना चाहते हो वो बेटर थी भाई, बट इस अपडेट में ऑप्टिमाइजेशन वीक मिलेगी, चाहे आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग करो चाहे ना करो, आपको मेजर एफपीएस ड्रॉप मिलेंगे क्लोज रेंज के अंदर। तो ये जो अपडेट है उसको आप गेमिंग के पर्सपेक्टिव से अवॉइड कर सकते हो। बट हाँ, अगर आपको थोड़ा स्टेबल वाला अपडेट चाहिए जिसमें बैटरी बैकअप अच्छा हो तो ये आप कंसिडर जरूर से कर सकते हो। और LineageOS लवर हो तो डेफिनेटली इसको ट्राई करना बनता है। That's all for this video, मिलते हैं नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।